नमस्कार दोस्तों, मैं अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV20 NEWS. बने रहिए हमारे साथ।
इस खबर के प्रायोजक हैं Purvanchal machinery agencies, Verma tower, Narauli, Tanishq के शोरूम के नीचे AZAMGARH, जिसके प्रोपराइटर हैं अशोक कुमार वर्मा और मोबाइल नंबर है चौरानवे पंद्रह बीस सतहत्तर अट्ठाईस। यहाँ आपको मिलेगा प्लाईवुड, शटरिंग प्लाई, सनमाइका, दरवाजा, डोर स्क्रीन, हार्डवेयर, जेनसेट और मशीनरी पार्ट्स। तो देर फिर किस बात की, एक बार सेवा का मौका। AZAMGARH के कप्तानगंज थाना क्षेत्र में बृहस्पतिवार की देर रात तिहरे हत्याकांड के आरोपी राजन सिंह के गांव के समीप बनवारी वीर बाबा मंदिर के पास पुलिस के साथ मुठभेड़ हो गई। इस घटना में आरोपी के पैर में गोली लगी है। पुलिस द्वारा उसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बताते चले कि कप्तानगंज थाना क्षेत्र के धधारी गांव में बीस वर्षीय युवक राजन सिंह ने रविवार की भोर में करीब साढ़े तीन बजे कुल्हाड़ी से काटकर अपने पिता अड़तालीस वर्षीय भानु प्रताप सिंह पुत्र हरिनारायण सिंह की मौत की घाट दिया था। इस बाबत उसने अपने पैंतालीस वर्षीय माता सुनीता देवी की भी कुल्हाड़ी से मार हत्या कर दी। फिर उसने जान बचाकर भाग रही बहन बारह वर्षीय राशि सिंह की भी हत्या कर दी और फरार हो गया। इस मामले में एसपी की ओर से दो टीमों का गठन किया गया था। मुखबिर से मिली सूचना के आधार पर पुलिस ने उसे गुरुवार की रात गांव में स्थित मंदिर के पास उसे घेर लिया। इस पर आरोपी राजन सिंह ने पुलिस के ऊपर भी हमला कर दिया। इस दौरान पुलिस द्वारा की गई कार्रवाई में राजन सिंह के पैर में गोली लगी है। पुलिस ने उसे उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया है। उसकी निशानदेही पर पुलिस ने घटना में प्रयुक्त कुल्हाड़ी को भी बरामद कर लिया है। पुलिस अधीक्षक अनुराग आर्य ने इस पूरे मामले में क्या कुछ कहा है, सुनिए।
कर दी। इसके बाद इसने कपड़े बदलकर जो खून से सने हुए कपड़े थे उनको एक बैग में रखा और जो कुल्हाड़ी इसने इस्तेमाल की थी वो भी बैग में रखी। अपने पिताजी के मोबाइल, माताजी के मोबाइल और अपने पिताजी की जेब से पैंसठ सौ रुपया निकाल कर अपने पास रख लिया। इसके पास एक कट्टा और कारतूस भी था जो इसने बैग में रखा। इसकी इस सारे सामान को इसने जाके गन्ने के खेत में छिपा दिया। इसका प्लान ये था, इसके बाद जो पूछताछ में इसने बताया है कि ये इसके बाद अपनी जो एक बहन बची हुई थी जो उस दिन शहर में मौजूद थी उसकी भी हत्या करने वाला था और ये जनपद AZAMGARH वापस आया था। फरार होने के बाद जनपद AZAMGARH वापस आया था अपनी बहन की हत्या करने के लिए। इसी दौरान ये गया था, उस बैग में जो इसका सामान रखा हुआ था, कट्टा रखा हुआ था, कुल्हाड़ी रखा हुआ था और उसके साथ साथ जो कपड़े रखे हुए थे उनको लेने के लिए पेट्रोल की जो शीशी इसके पास से बरामद हुई है उसके संबंध में इसने बताया है कि इसका इस्तेमाल इसको करना था। जितना भी साक्ष्य था, जो कपड़े बरामद हुए हैं, चप्पल बरामद हुई है, उन सबको जलाने के लिए ये पेट्रोल का इस्तेमाल करने वाला था। पुलिस मुठभेड़ के संबंध में जो घटना हुई है उसके संबंध में एफआईआर नंबर अट्ठानवे बटा तेईस धारा तीन सौ सात तीन बटा पच्चीस आर्म्स एक्ट थाना कप्तानगंज पर इसके विरुद्ध पंजीकृत किया गया है। जो पूछताछ में इसने बताया है कि अभी एक जो बहन इसकी जीवित है उसकी हत्या करने की भी इसकी प्लानिंग थी और इस प्लानिंग के तहत ही ये फरार होने के बाद कई जनपदों में जाते हुए वापस AZAMGARH आया था। इस संबंध में भी विस्तृत बातचीत करके, पूछताछ करके बयान देने के बाद एक पृथक से मुकदमा इसके विरुद्ध पंजीकृत किया जाएगा।
ये घट, बहुत जघन्य घटना इसके द्वारा अकेले कारित की गई। विस्तृत पूछताछ दो टीमों के द्वारा इससे की जा रही है और इसके विरुद्ध कठोर कार्रवाई पुलिस के द्वारा इंश्योर की जाएगी। 16 अप्रैल 2023 को थाना कप्तानगंज अंतर्गत धंधारी गांव में एक ही परिवार के तीन लोगों की हत्या के संबंध में थाना कप्तानगंज पर एफआईआर नंबर तिरानवे बटा तेईस धारा तीन सौ दो आईपीसी पंजीकृत किया गया था। घटनास्थल निरीक्षण और अनुसंधान से यह स्थापित हुआ था कि इस घटना में अभियुक्त राजन सिंह के द्वारा अपने पिता, माता व चौदह वर्षीय बहन की कुल्हाड़ी से हमला कर हत्या कारित की गई थी। इसकी गिरफ्तारी के लिए मेरे द्वारा तीन टीमें गठित की गई थी। आज बीस बटा इक्कीस अप्रैल रात्रि में लगभग सवा बारह बजे पुलिस मुठभेड़ के दौरान इस अभियुक्त राजन सिंह को गिरफ्तार किया गया है। इस दौरान इसके दाहिने पैर में गोली लगी है। उपचार के लिए इसको अस्पताल भेजा गया, जहां वर्तमान में इसकी स्थिति सामान्य बनी हुई है। इसके पास से घटना में प्रयुक्त कुल्हाड़ी, स्वयं व अपने पिता के दो मोबाइल, सत्ताईस सौ रुपया एवं घटना के समय पहने हुए लोअर टी शर्ट और चप्पल बरामद हुए हैं। साथ साथ इसके पास से एक प्लास्टिक बोतल में पेट्रोल बरामद हुआ है, जिसका इस्तेमाल ये अपने जो कपड़े थे उनको जलाने के लिए इस्तेमाल करने वाला था। ये भी इसके पास से बरामद किया गया है। इससे दो टीमों के द्वारा विस्तृत पूछताछ की जा रही है। अभी तक की पूछताछ से तथ्य प्रकाश में आए हैं कि 15 अप्रैल को इसी के गांव के एक व्यक्ति के यहाँ दो बोरी गेहूं चोरी इसने किया था, जिसके संबंध में जब इसके पिताजी को शिकायत की गई, इसके पिताजी के द्वारा, माँ के द्वारा इसको डांटा गया। इससे क्षुब्ध होकर इसने रात में लगभग ढाई से तीन के बीच में उठा और दो कुल्हाड़ी जो इसके घर पे ऑलरेडी रखी हुई थी उस उनको उठाया। एक कुल्हाड़ी से अपने पिताजी के सर पे कई बार वार किया। तब तक इसकी माताजी जग गई और इनके बीच में संघर्ष हुआ। इनकी माताजी ने इससे कुल्हाड़ी छीनने का प्रयास किया। उसके बाद इसने अपनी माताजी को भी दूसरी कुल्हाड़ी से कई बार उनकी गर्दन पे वार करके हत्या कर दी। और जो इसकी बहन थी, छोटी बहन, चौदह वर्षीय छोटी बहन थी, जब वो खेत की तरफ भागने लगी तो उसको भी इसने कुल्हाड़ी से मार के गले पे कुल्हाड़ी से वार करके।